जैश्रिकाम मेरे धनू रासी के प्यारे जातक जातिका कैसे हैं आप लोग ठीक हैं हम बात करेंगे आपके लिए अक्तूबर 2024 की मैं जानता हूं कि आप लोग बेसमरी से इंतिजार कर रहे हैं कि आचारी जी ने अक्तूबर के बारे में तो बताया ही नहीं क्या होने वाला है खर आपके रासी स्वामी वक्री वी हो रहे हैं इस मही éta नहीं तो कुछ खास आपके साथ होने वाला है अक्तूबर में इसमें कोई दो है नहीं लेकिन एक सूचना पहले देता हूं फिर आपकी बारे में बताता हूं सूचना क्या है कि यदी आप किसी प्रकार का कोई भाग राम कथा या शिश्यू महापुराण कथा इत्याद करना चाहते हैं या चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वाचारे राजमिस्रा के द्वारा हो संगीत में हो लोग उसका अनंद प्राप्त करें और हमारे जीवन के दोस्त दूर हों जीवन में आगे बढ़ें तो आप उसके ल ले करके आप मिले साथ बात करशकते हैं करशकती हैं और विस्तार से चीज़ों पर चर्चा करेंगे आपको बताते हैं कि आपके लिए अक्तूबर कैसा रहने वाला है सबसे पहली चीज पर चर्चा करते हैं और वो चीज है I आपकी हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यूशे अक्तूबर कैसा रहने वाला है तो सबसे पहले जो लोग मुटापा बढ़ने की समस्या से बहुत परिशान थे मुझे लगता है कि बिस्व में जो सबसे बड़ी प्राब्लम इस टाइम की है वो मुटापा है और दूसरी बड़ी है शुगर की जो समस्या है यह दो प्राब्लम्स बहुत ज़्यादा परिशान कर रही है तो इस महीने धनूराशी के लिए मुटापा कम करने का जो टाइम है वो इसटार्ट हो रहा है ब्रहस्वती वक्री हो रहे हैं नौ तारीक को वक्री होंगे नौ तारीक से पहले गुर दुना राज चौगुना बढ़ रहा है तो इस से आप परिशान होते हुए मुझे दिख रहे हैं या दिख रही हैं लेकिन जैसे ही नौतारी को ब्रहस्पती वक्री होंगे और ब्रहस्पती वक्री होंगे तो पंचम भावत रहेंगे और आपका जो health है उसमें सुधार आएगा तो आप मोटापा जरूर कर कम कर पाएंगे चल रही health problem को solve करने का रास्ता आपको जरूर मिलेगा तो सबसे पहली बात तो आपके लिए health के लिए खुश खबरी है आपका स्वास्त अब अच्छा होता हुआ दिख रहा है चलो दूसरी बात कर लेते हैं बेल्थ को लेकर गे तो पैसे को लेकर आखिर भाई क्या condition रहेगी बेल्थ दो प्लानेट आपके राशी में जो है उसको देखते हैं एक तो स्वयम ब्रहश्पती बेल्थ की कारक चमा चाहूँगा शुक्र बेल्थ को देखते हैं आपकी राशी में और दूसरे सनी बेल्थ को देखते हैं सनी अपनी कोई राशी परिवर्तन इत्यादी नहीं कर रहे हैं as usual position में रहेंगे तो सनी के कारण बेल्थ में कोई बड़ा सुधार आए उसकी chance नहीं दिखते हैं यानि जो investment तोगरा के पहले plan चल रहे हैं वहीं चलेंगे और उसी पर काम करने की आवश्चकता भी है लेकिन पैसा आने का रास्ता अगर देखा जाए वो इस महीने मुझे सांदार दिख रहा है और खुलता हुआ दिख रहा है उसका region है कि शुक्र जो है 12 तारीक तक आपके 11 था उसमें गोचर करेंगे तो अगर पैसा कहीं से आने वाला है तो उसके लिए 12 तक प्रयास कर लिजी बारा तक पैसा आएगा जरूर इसमें कोई दोराय नहीं है प्रयास भी कर लिजी और बारा तारीक तक आपके पैसा आएगा भी इस प्रकार की condition दिख रही है शेर में पैसा लगाते हैं लोटरी शक्ता इत्याद में पैसा लगाते हैं कोई भी ऐसा कारी करते हैं तो उसके लिए 12 तारीक तक का समय बिलकुल ठीक है लेकिन बारा के बाद जैसे ही सुक्र ब्रिश्चिक रासी में प्रवेश करेंगे उसके बाद पैसा लगाना बंद कर दीजिए, कहीं ध्यान लखिएगा, कहीं भी लगाने से डूबने का योग है, पैसा आना बंद हो जाएगा, ऐसा लगा कि पैसा जा रहा है, आकम रहा है, लेते हैं, क्या इस महीने कोई property से related जो matters है वो solve होंगे, property से related problem solve होंगी yes, क्योंकि ब्रहस्पती जब वक्री होंगे नौतारीक के बाद तो ब्रहस्पती मेसरासी में जाएंगे तो property से related जो आपके matter है, वो निश्यत रूप से solve होने वाले हैं वहां की परिस्थिति आपकी अनकूल होगी, property इत्याद बेचने का और खरीदने का या property से related विवाद solve होने का योग है क्या education को लेकर कैसा रहेगा संतान को लेकर कैसा रहेगा और प्रेम संबंद इत्याद को लेकर कैसा रहेगा देखो, क्योंकि ब्रहस्पती वक्री होंगे तो पंचम भाव में आएंगे और आपके रासी स्वामी है मंगल पंचमेश हो करके सबतम भाव में रासी को मिथुन में देख रहे हैं तो 9 तारिक से लेकर के और 20 तारिक के बीच में ये 11 दिन होंगे जब प्रेमी प्रेमिका से बातचीत होगी मारेज के लिए प्लानिंग तक बात पहँचेगी नए प्रेमी प्रेमिका का आपके जीवन में प्रवेश होगा या पुराने प्रेमी प्रेमिका के आने का योग है एजुकेशन को लेकर के भी आपके लिए ये मा सान्दार दिख रहा है पढ़ाई इत्यादी में , नौ तारिक आपका अच्छे से मन लगेगा शंतान को लेकर भी नौ तारिक के बाद को निश्जत रूप से wszystkich खबरी आपको प्राप्ट होती हुए दिख रहει है संतान को लेकर के भी अच्छे रिजल्ट आपके नजरा रहे है हाँ जीवन शाती के जीवन में थोड़ा क्रोध इत्याद होगा जिससे परिशानी रहेगी 20 तारीक के बाद ना तो प्रेम को लेकर कंडिसन अच्छी है ना संतान को लेकर अच्छी है और ना ही एजुकेशन को लेकर के अच्छी है प्रोफेशनल लाइफ के लिए ये माहा आपका अच्छा दिख रहा है बुद्ध स्वग्रही गोचर करेंगे तो प्रोफेशनल लाइफ में अच्छे रिजल्ट प्राप्त होँगे खर आप मुझसे और बहुत बिस्तार चाहते होंगे या चाहती होंगी लेकिन क्या करों समय कम है और उसी समय के अंदर सब कुछ कबरब करना है वो थोड़ा मुश्किल होता है रात को नौ बजे दो पहर को बारा बजे से लिए लाइब आता हूँ आप मेरे साथ लाइब जुर सकते हैं बात कर सकते हैं फ्री में अगर आप कॉल अपॉइंट्मेंट लेकर बिस्तार से बात करना चाहते हैं तो आप कॉल अपॉइंट्मेंट लेकर बहुत तरीके से बात कर सकते हैं अपनी सारी प्राब्लम्स को समझ सकते हैं उसका जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और अगर रामकदा भागत भायत क्यार कराना चाहते हैं तो आप करा सकते हैं चलिए भगवान आपके जीवन को सुक्मे रखें इसी सुबकाम नक्षा जैश्री राम बहुत धने लाइ